नवंबर महीने की शुरुआत हो चुकी है और महीने के शुरू में जिस तरह का मौसम पहले रहता था, उसके अनुसार इस बार कई साल का रिकॉर्ड टूटता दिख रहा है। इस साल अक्टूबर के अंत तक मौसम में गर्मी का असर देखने को मिला है। पिछले कुछ वर्षों की तुलना करें तो नवंबर के शुरुआत महीने में ही न्यूनतम तापमान 20 डिग्री के नीचे चला जाता था, लेकिन इस बार अभी तक यह 20 डिग्री के पार बना हुआ है। शुक्रवार को mausam vibhag की ओर से जारी रिपोर्ट के अनुसार बीते 24 घंटे में Bihar के ज्यादातर जिलों में 22 डिग्री के आसपास न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया है। Bihar में अगले एक सप्ताह के मौसम की बात करें तो बहुत ज्यादा बदलाव की संभावना नहीं बन रही है। रिपोर्ट के अनुसार अभी bihar ka mausam साफ रहेगा, धीरे-धीरे ठंड का असर देखने को मिलेगा। Bihar में पछुआ हवा पहुंच रही है। यह हवा मौसम में काफी बदलाव लेकर आती है। खास तौर पर न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिलेगा। patna mausam vibhag के वैज्ञानिकों के अनुसार 4 नवंबर के बाद से तापमान में गिरावट के संकेत हैं। 15 नवंबर के बाद से राज्य में ठंड का असर पूरी तरह से दिखने लगेगा। mausam vibhag ने बताया कि आमतौर पर नवंबर माह में न्यूनतम तापमान 20 डिग्री से नीचे आ जाता था, लेकिन इस बार यह तापमान 20 डिग्री के ऊपर करीब 22 डिग्री के लगभग रिकॉर्ड किया जा रहा है। यही वजह है कि लोगों को ठंड ज्यादा महसूस नहीं हो रही है, लेकिन कुछ दिनों में इसमें तेजी से बदलाव होगा और छठ के दौरान ठंड महसूस की जा सकेगी। वहीं 15 नवंबर के बाद ठंड का असर पूरी तरह से लोगों पर दिखने लगेगा। बता दें कि बीते दिन यानी कि 1 नवंबर को भी दिन के तापमान में काफी ज्यादा बढ़ोतरी दिखी। अधिकतम तापमान 34.5 डिग्री सेल्सियस रहा। न्यूनतम तापमान में विशेष बदलाव नहीं दिखा। हालांकि जैसे-जैसे उत्तर पूर्वी हवा का प्रभाव बढ़ेगा तो इसका असर देखने को मिल सकता है। अगले 2 से 3 दिनों तक विशेष बदलाव की संभावना नहीं है। हालांकि छठ के दिनों में असर दिख सकता है। कहा जाए तो 15 नवंबर से राज्य के मौसम में पूरी तरह बदलाव होने का पूर्वानुमान है। न्यूनतम तापमान 16 से 18 डिग्री के आसपास तक आ सकता है।